Hello friends, welcome to my channel taste in kitchen 24। बेसन की गट्टे की सब्ज़ी तो सबने बनाई होगी और सबका अलग-अलग तरीका होता है बनाने का। अगर ये तरीका आपने देख लिया जिस तरह से मैंने बनाई है तो नेक्स्ट टाइम से आप इसी तरह से बनाएंगे। तरीका बहुत ही आसान है और बहुत ही झटपट बनकर सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। तो जब भी टाइम कम हो और कुछ समझ ना आए क्या बनाएं तो आप फटाफट बेसन के गट्टे की सब्ज़ी बना सकते हैं। इस तरह से बहुत ही कम टाइम लगता है। लंच डिनर कभी भी बनाएं। तो इसे बनाने के लिए हमने एक कप बेसन लिया है। तो मैंने पहले एक कप लिया था, फिर थोड़ा कम लगा तो मैंने ज़्यादा लिया। तो आप अगर तीन चार लोगों के लिए बना रहे हैं तो करीब दो कप आप बेसन लें। और इसमें हमने दो चम्मच दही डाल दिया है। तो ये नॉर्मल दही है जो घर का होता है, ज़्यादा खट्टा नहीं है। थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाला है। आधा चम्मच हम अजवाइन को क्रश करके डाल देंगे। दो चुटकी हींग डाल देंगे इसमें। और मैंने फ्लेवर के लिए इसमें पुदीने के पत्ते काट कर डाल दिए हैं फ्रेश। आप कस्तूरी मेथी हो तो आप वो डाल सकते हैं, मेरे पास वो था नहीं कस्तूरी मेथी तो मैंने पुदीना काट कर डाल दिया है। अगर दोनों चीज़ ना हो तो आप हरा धनिया थोड़ा सा काट के डाल सकते हैं। एक चम्मच हमने ऑयल डाल दिया था इसमें, थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें नमक डालेंगे और अब इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। तो पानी पहले नहीं डालना है क्योंकि हमने दही डाला है और पुदीना डाला है तो उसमें से पानी ऑलरेडी रिलीज़ होगा, तो आप पहले मिक्स कर लें। तो मैंने पहले एक कप बेसन लिया था तो मुझे कम लग रहा था ये, तो मैंने आधा कप बेसन और डाला है और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये थोड़ा बेसन चिपकेगा हाथों को, अगर ज़्यादा चिपक रहा हो तो आप थोड़ा सा ऑयल लगा सकते हैं। बस इन सब चीज़ों को हमें मिक्स करना है, बहुत ज़्यादा गूंदना नहीं होता इसे। तो जैसे आटे का डो लगाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही डो तैयार करना है। तो मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है, दो तीन बूंद, ताकि ये ज़्यादा चिपके ना और मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं, इसलिए हल्का सा मिक्स किया है। और इसे अब हम साइड में रख देंगे, तब तक मसाला तैयार कर लेते हैं। तो दो मैंने हरी मिर्ची ली है, एक प्याज काट ली है मैंने और एक हम टमाटर काट लेंगे इसके लिए। तो ये मसाला इसके लिए सफिशेंट है। आप चाहें अगर ज़्यादा ग्रेवी रखना चाह रहे हैं तो दो प्याज ले लें, एक टमाटर रहने दें। तो मसाले को हम ग्राइंड कर लेंगे। एक बर्तन में हमने दो तीन चम्मच के करीब दही लिया है, ज़्यादा खट्टा दही नहीं होना चाहिए। एक चम्मच हमने धनिया पाउडर ऐड कर दिया है, थोड़ा सा हींग डाल देंगे। एक चम्मच मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर डाला है। तो हम ये ग्रेवी के लिए मसाला तैयार कर रहे हैं। आधा चम्मच हमने हल्दी पाउडर डाला है और आधा चम्मच नमक डाला है। नमक बाद में टेस्ट करके और डाल देंगे। तो इन सब मसालों को हम मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें हम डेसिकेटेड कोकोनट डालेंगे। तो नारियल का बुरादा हो आपके पास तो वो डाल दें, नहीं तो आप नारियल को ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, या फिर आपने प्याज पीसा है ना तो ग्रेट करके आप प्याज के साथ में नारियल को थोड़ा सा पीस लें। तो करीब दो चम्मच मैंने डेसिकेटेड कोकोनट लिया है। अब इस मसाले को इन सब में हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से।
तो मैंने एक बोल में निकाल लिया है ये मसाला और थोड़ा सा पानी डालकर ये मसाला हम तैयार करके साइड में रख देंगे। तो इस तरीके से आपने Gatte ki sabzi कभी नहीं बनाई होगी, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। बनाने में बहुत ही कम टाइम लगेगा, पंद्रह मिनट नहीं लगेंगे कि आपकी सब्ज़ी बनकर तैयार। तो ये जो हमने गट्टों के लिए आटा लगा के रखा था, उस आटे में से हम छोटा सा आटा तोड़ लेंगे और इसको इस तरह से हथेली पे आप है ना लंबा लंबा इसको शेप देना है इस तरह से। आपकी चॉइस है आप कितना मोटा रखना चाह रहे हैं इसको। तो मैंने पतले पतले तैयार किए हैं ताकि ये जल्दी से स्टीम हो जाए, वरना इनको बॉईल किया जाता है। तो ये वाला तरीका बहुत ही आसान है, तो अलग से बॉईल भी नहीं करना पड़ेगा, अलग से ग्रेवी तैयार करने का झंझट नहीं है, कम टाइम में सब्ज़ी बन जाएगी। तो ये चार रोल बनकर तैयार हो गए हैं। अब एक कढ़ाई ले ली है मैंने। एक कढ़ाई में हम सरसों का तेल गर्म होने के लिए रख देंगे, या जो तेल आप खाते हैं वो डाल दें। तेल जब गर्म हो जाएगा तो एक चम्मच जीरा डाल देंगे हम, और ये जो मसाला हमने पीसा है प्याज टमाटर का, वो इसमें हम ऐड कर देंगे। तो एक दो मिनट हम ये मसाले को भूनेंगे। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया है मैंने। अदरक लहसुन का पेस्ट ना हो ना तो प्याज के साथ में आप अदरक लहसुन भी डालकर पीस सकते हैं। तो ये इस मसाले को हम दो तीन मिनट तक भूनेंगे। फिर उसके बाद में जो हमने ये मसाला तैयार किया था कोकोनट वाला, लाल मिर्च हल्दी वगैरह मिक्स अलग से की थी दही के साथ में, वो इसमें हम ऐड कर देंगे। कलर के लिए हम थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, उससे कलर काफ़ी अच्छा होता है और ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं होती है। तो मैंने एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है और जो मसाले अलग से तैयार थे वो भी हमने सब इसमें डाल दिए हैं। अब मसाले को हमें अच्छे से भुनना है जब तक ऑयल सेपरेट नहीं होता है। तो अब ये अलग से मसाला भुना जाता है और अलग से हम गट्टों को बॉईल करते हैं तो उसमें थोड़ा टाइम लग जाता है। अब इसका तरीका ये है कि नीचे मसाला हमने भुनने के लिए रख दिया है, थोड़ा सा पानी डाल दें उसमें ताकि मसाला जल्दी चिपके नहीं। अब एक इस तरह से जाली रख देंगे या कोई भी आप प्लेट रख दें जो इस तरह से कढ़ाई पे ऊपर तक आए, मसाले को चिपके ना, ऊपर आए। और उसके ऊपर हम ये जो गट्टे के रोल तैयार किए हैं वो हमने इस पर रख दिए हैं। दस मिनट के लिए हम इसे कवर करके रख देंगे और ये दस मिनट में बहुत अच्छे से स्टीम हो जाते हैं क्योंकि हमने बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बनाया है। तो ये देखिए दस मिनट बाद हमने खोल दिया है और ये अच्छे से स्टीम हो गए हैं, बिल्कुल जाली को नहीं चिपकेंगे। जाली की जगह आप प्लेट पे भी स्टीम कर सकते हैं, प्लेट को रख दें इसके ऊपर और कढ़ाई में एक साथ मसाला भी बन जाएगा और एक साथ में गट्टे भी तैयार हो जाएंगे। तो ये देखिए अब हमने जाली भी हटा दी है, मसाला भी अच्छे से भुन गया है, ऑयल सेपरेट हो गया है, मसाला बिल्कुल नहीं चिपका है। यानी कि जब हमने मसाला भुनने के लिए डाला था ना तो उसमें आधा कप पानी डाल दिया था ताकि मसाला भी अच्छे से भुने और जितनी देर गट्टा स्टीम हो उतनी देर वो मसाला जले नहीं। इस तरफ गट्टे थोड़े ठंडे हो गए हैं तो हम छोटे-छोटे या बड़े आप जिस साइज़ में भी रखना चाहें इसको काट लें। तो हमने इनको काट लिया है। अगर आप ऐसे ही गट्टे डालते हैं सब्ज़ी में तो आप फ्राई ना करें इन्हें। मैंने हल्का सा सेका है, सिर्फ दो तीन बूंद तेल डालकर कढ़ाई में थोड़ा सा इनको सेक लिया है, थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए।
और बस दो तीन मिनट सेकना है, उसके बाद में मैंने गैस का फ्लेम ऑफ़ कर दिया है। थोड़ा सा कलर जो है ना इनका गोल्डन ब्राउन हो गया है, बस ऐसा ही कलर चाहिए मुझे इसका गट्टों का। अगर आप इस तरह से सेकते नहीं हैं तो आप डायरेक्ट ग्रेवी में भी डाल सकते हैं काट के। जब हमने स्टीम किया था, उनको काटा था, उसके बाद में आप मसाले में डाल दें। तो देख सकते हैं मसाले में से अच्छे से ऑयल सेपरेट हो गया है, मसाला बहुत अच्छे से भुन चुका है। तो इसमें हमने ये गट्टे फ्राई किए हुए डाल दिए हैं। फ्राई नहीं, मतलब हमने थोड़ा सा ऑयल में सेका है इनको, तो वो हमने इसमें डाल दिया है। और मसाले के साथ एक दो मिनट तक भूनेंगे। नमक मिर्च आप टेस्ट कर लें, जैसा आप खाते हैं स्पाइसी और नमक उस हिसाब से आप इसमें मसाले डाल दें। तो मैंने इसमें गरम मसाला नहीं डाला है। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी पसंद करते हैं आप थोड़ा सा इसमें गरम मसाला डाल सकते हैं, आधा चम्मच के करीब। मैंने इसमें एक कप पानी डाल दिया है और इस ग्रेवी को हम थोड़ा सा पकने देंगे पानी डालने के बाद, क्योंकि मसाला काफ़ी थिक था तो रोटी से खाने के लिए ग्रेवी होनी चाहिए। थोड़ा सा पानी डालकर और इसको कवर करके हम पाँच मिनट तक गैस लो फ्लेम पर इसको कुक करेंगे। तो ऑयल अच्छे से सेपरेट हो गया है, एकदम थिक ग्रेवी बनकर तैयार हुई है। आप इस तरह से बनाकर देखिएगा और फिर मुझे बताइएगा कि कैसे बने थे आपके गट्टे। बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं और बहुत ही आसान तरीका है। ऊपर से हरा धनिया काट के डाल देंगे, सब्ज़ी एकदम बनकर तैयार है। तो गर्मा गर्म अब इसे हम सर्व कर लेंगे। रोटी के साथ, पूरी के साथ खाएं आप या नान के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। बच्चे बड़े सभी को पसंद आने वाले हैं और बहुत ही आसान तरीका बताया है मैंने इसे बनाने का। तो प्लीज़ कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर कैसे लगी रेसिपी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।